नमो नमा सभी भाईयाओं को संस्का सिक्षणे भाउताम स्वागतमस्ति अध्यवयम पंचमह पाटः जननी तुल्ले वस्सलाहा अध्यानम करिश्यामह क्या अध्यारत है इसका माता के समान वस्सले देने वाली माता माता के समान मा के समान जो प्रेम करे सभी पुत्रों से वो है तुल्ले वस्सला जननी माता इस प्रकार से इस पार्ट में जो है एक गाई के माध्यम से बतलाने का प्रयास किया गया है कि प्रस्तुत पार्ट में समाज में विद्यमान दुरूबल प्राणियों के प्रतिवी माका वासले उत्करष्ट ही होता है प्रस्तुत पार्ट महर्शी वेद्व्यास विरचितस से एतिआसिक ग्रंत से महाभारत अंतरगत शेवन परव इत्यतह ग्रहीतः उससे ये ग्रहिता लिया गया है इत्यत इती अत ग्रहित यानि कि ये इससे लिया गया है किसे महाभारत के वन परुसे यह पाट लिया गया है इम कता सरवेशु प्राणियों में समद्रष्टी भावनाम प्रभोद्यती समान द्रष्टी की भावना को जागरत करती है अश्या अभी सिह तह अर्थो अस्ति यद समाजे विधे माना दुर्व लान प्राणिनह प्रत्यभी मातु वास्सलिंप प्रकर्ष्णेव हूती अश्या अभिव्सी तह इसकी जो है चाहना इसकी जो चाहत है जो इच्छा है इसका यह अर्थ है कि समाजे समाज में जो है इसका वांचित अर्थ यह है कि समाज में विद्धेमान दुर्वल प्राणियों के प्रति विद्धेमान दुर्वलान प्राणिनह दुर्वल प्राणियों के प्रति भी प्रत्यवी भी मातु माता का वासल्यम प्रकट से नेव भ जो है एक बेल की कता है उसके माद्यम से ये बताया गया है कि सभी प्राणियों को दुख होता है जब जो है उसको जब ज़्यादा दुखी करते हैं इस समाज में तो मा को तो दुख होता ही है कस्चित कर्सकर बली वर्दा भ्याम शेत्र कर्षणम कुरवन नासित कस्चित कर्सकर कोई किसान बली वर्दा भ्याम अपने दोनों बेलों को अपने दोनों बेलों से शेत्र कर्षणम खेत को जोत ने जोत रहाता कुर्वन न आसीत खेत को जोत रहा था कोई किसान दो बेलों से खेत जोत रहा था उन बेलों में से एक सरीर से कमजोड़ता तयो बली वर्दयो एक सरीरेण दुर्वलह जवेन गंतुम सक्त चासी तयो बली वर्दयो उन दोनों बेलों में से एक सरीर से दुर्वल कमजोर्दा जवेन तीवर गती से गंतुम असक्तश आसी जवेन तीवर गती से वो मतलब चल चलने में समर्द नहीं था करने का मतलब एक कि वो जो है तेज गती से चलने में समर्द अतह ओं जो है क्रस कह तम दुर्वलम वरसवं तोदनेन नुद्धे माना अवर्तत इसलिए किसान तम दुर्वलम उस कमजोर बेलो को तोदनेन कष्ट पूर्वग को तोद नेन का मतलब होता है कश्ट पूर्वग जो है उसको वैदनाम कश्टम कश्ट पूरवग उसको चला रहा था मतलब उसको परिशान कर रहा था उसको नार्ज हुए जो हल चलने में असमर्द वह खेत में गिर जाता है कौन गिर जाता है वो सव्रसब वब वबेल हलम मूडवा गंतु असक्त हल चलाने में याने की बोजा उठाने में असमर्द और चलने में असक्त शेत्रे खेत में पपात गिर जाता है कुद्ध क्रसीवलग क्रोदिद किसान तमु उठापिदुम उसको उठाने के लिए बहु आरंभ अनेग बार यत्नम अक्रोध प्रेत्न करता है उसने जो है किसान ने बहुत प्रयत्न किया उसको उठाने का कि ये इस पे लग जाए और खेत जोते तता भी फिर भी व्रसह बेल न उत्ते वो बोल जो बेल जाए वो न उत्ति था नहीं उड़ता है भूमो पतिते सो पुत्रम दश्टवा सर्व धेनू नाम मातुहु सुर्भे नेत्राभ्याम अस्त्रूनी आवी रासन भूमो पतिते भूमी पर गिरा हुआ जो है वो अपने पुत्र को द्रश्टवा देख करके सर्व धेनू नाम सभी गायों की माता सुर्वी ने नेत्राभाम अपने आँखो से आँसू गिराए आवी रासन गिराए सुर्वी सुर्वीम अवाम अवस्ठवा सुरादिव ताम अप्रश्चत सुर्वी की याने किors अवस्था को द्रश्टवा देख करके सुरादिप इंद्र ने उससे पूचा अई सुबे किमेव हे गाई माता किमेव किमेव रो दिसी तुम क्यों रो रही हो उच्चे ताम कहिए इती एसा साच उसने कहा विनी पातो नव कश्चित द्रश्यतेती दसाधिप हम तु पुत्रम सो चामी तेन रोदिमी को सिक गाई कती है कि मैं हे इंद्र पुत्र की दीनता देख करके मैं रो रही हूँ विनी पातितो पुत्र की विनी पातो नहीं कश्चित द्रश्यतेती त्री दसाधिप विनी पातो विनी पातो बतलब जो है मैं रो रही हूँ कि किसान बहुत पीडा दे रहा है उसको और जो है मैं रो रही हूँ वो कती है कि भूमी पर गिरेवे भूमिय पर गिरे विये बेल को देख करके गाय की आँखों में आसु आ जाते हैं और अरी कल्याणी क्यों रो रही है कहो और वह बोली है देवराज इंद्र तुमारा कोई अनादर इसमें दिखाई नहीं देता है किसमें विनी पातो न वकसीत डिससा दिपः अहम तुपूत्रं सोचामी तेन रोढ hacia six को सिक का मतलब होता है यह जो है इंद्र विनी पातों विनी पातों मतलब तुमारा कोई अनादर दिखाई नहीं देता है मैंने तुमारा कोई अनादर नहीं किया आए है विश्वामित्र एंद्र में तो बेटे का सोक कर रहे हूं अतर रो रहे हूं हम तु पुत्रम सोचामी अहम तू पुत्रम सोचा मी मैं पुत्र का दुख कर रही हूँ तेन रोध मी कोशिक इसलिए तेन रोध मी रोधनम करो मी कोशिक इसलिए मैं हे कोशिक हे इंद्र मैं रो रही हूँ मैं क्या कर रहे हूं मैं रो रहे हूं त्रीदसादिव का मतलब देवराज इंद्र न्यापर बताया गया है कोशिक का मतलब है कुशिक नंदन है विश्वामिंद्र है विश्वामिंद्र इसको भी यह न्यापर यह सब जो है इंद्र के ही प्रेवाची सब्द है विनी पातो म मतलब वो दाए कि अनादर शय दिखाई नहीं दे रहा है कश्चित कोई द्रस्चते दिखाई नहीं दे रहा है मैं तो पुत्र के पुत्र का सोच कर रहे हूं पुत्र का धुग कर रहे हूं तेन रोधिमी मैं इसलिए रो रहे हूं भोवाशव एंद्र पुत्रसे देन्यम दश्टवा अहम रोधिमी पुत्र की दीनता को देग करके मैं रो रही हूँ सदीन इती जानन नपी क्रसक तम बहुदा पीडियती सदीन वह पीडित है वह दुकी है इती एसा जानन नपी जानते वे भी कर सकर वह किसान तम उस किसान ने उसको बहुदा पीडित करता है स्रक्रच्छेण भारम उद्वहती वो पीडित होने के कारण वो मतलब भार जो है सहन नहीं कर सकता इसलिए मैं सोख कर रही हूँ यह सचे क्या सचे हे इंद्र पुत्र की दीनता देख करके में रो रही हूँ कल्यानी संदे जो है भारम उद्वहती इतरम इव धुरम वोडुम स न सकनोनी इतरम इव अन्य देलों की तरह धुरम वोडुम दूर जो होती उसकी जो बेल जो है उसको जोतते है वो एक धुर होती है उसको कंदे पर रखते है उसको वो उसको वहण करने में न सकनोमी वो समर्त नहीं है एतद भवान पश्यती यह आप देखते हैं नहीं यह आप नहीं देखते हैं इती प्रत्योजद इस पकार उसने कहा भत्रे नूनम सस्त्रा दिकेश पुत्रेश सतेश वपी तव अस्मिन नेव एतादर्सम वासल्यम कतम इती इंद्रेण प्रष्टा सुरभी प्रत्योचद भद्रे है भद्रे नी संदे हजारों पुत्र होते वे भी तुमारा इस पर इस पुत्र पर इतना इसने है एतादर्सम वासल्यम इतना प्रेम जो है केसे है कतम केसे है इती इसा इंद्रेण इंद्र के द्वारा पूछा गया सुरभी प्रत्योचद और सुरभी ने उस गाई ने जवाब दिया धन्यवाद